Hi friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज sunday है, Sunday Garden अपडेट आपको देंगे, garden का overview देंगे, कौन-कौन से फ्लावर्स अभी हमारे garden में खिल रहे हैं, कुछ विंटर के हैं, कुछ स्प्रिंग सीज़न के हैं। पूरा garden हमारा फ्लावर से भरा हुआ है। वैसे sunday हम overview garden का बहुत कम देते हैं, sunday को वीडियो बहुत कम अपलोड करते हैं। सोचा कि आज के बाद sunday को garden अपडेट या गार्डन overview ज़रूर देंगे। तो सबसे पहले देखिए एक्सोरा, एक्सोरा अच्छे से अभी फ्लावरिंग पे आ रहा है। ये पॉट में लगा हुआ एक्सोरा है। तो देखिए कितने सुंदर इसके रेड कलर के फ्लावर है। बहुत सारे कलर्स में ये एक्सोरा के फ्लावर प्लांट्स आते हैं। अभी रेड पे फ्लावरिंग हो रही है, तो बहुत सुंदर ये फ्लावरिंग प्लांट होता है एक्सोरा। तो सबसे पहले देखिए आपको कलांचू के प्लांट्स दिखाते हैं। देखिए कितने ज़्यादा हमने एक प्लांट से कम से कम हमने 100-200 प्लांट्स तैयार कर लिए हैं। दो साल में इतने सारे कलांचू के फ्लावर प्लांट्स हमारे पास है। देसी भी है और हाइब्रिड भी है। तो जो आपके सामने दिख रहे हैं ये सब देसी वाले हैं, कुछ हाइब्रिड वाले भी इसमें रखे हैं। तो बहुत जल्द इसका पूरा कलेक्शन हम आपको दिखाएंगे। और बहुत सारे कलर्स में कलांचू के फ्लावर प्लांट्स हमारे पास है हाइब्रिड में, देसी में तो रेड ही है। अच्छे लगते हैं कलांचो के प्लांट्स और इसके फ्लावर की लाइफ दो-दो महीने तक चलती है। कलियां आने के बाद बहुत दिनों तक ये खिलता नहीं है, लेकिन एक बार खिल गया तो दो महीने तक तो ये अच्छे से आसान, दो महीने से ऊपर भी रहते हैं अगर अच्छे से केयर की जाए तो। उसका वीडियो बनाएंगे ही अलग। तो देखिए कितने सुंदर ये फ्लावर लग रहे हैं, पूरे रेड कलर, तो हटके लगता है। यहाँ गेट के सामने सब कलेक्शन रखा है इनका। आने जाने वाले लोग बहुत देखते रहते हैं रेड फ्लावर को, कलांचो के फ्लावर्स को। और ये देखिए ये पिटोनिया का टावर हमने बनाया था, स्टैंड बनाया था हमने घर पे ही डीआईवाई, तो उसमें पिटोनिया पूरे लगा दिए हैं। तो बहुत सुंदर ये भी हमारा एक टावर बन गया है देखिए। और ये सीड्स है ना, हमने फर्स्ट टाइम ऑनलाइन बुलाए थे, तो अलग ही सीड्स इसके निकले हैं। इसकी ब्रांचेस बहुत लंबी लंबी जाती है। कलर तो बहुत सारे हैं इसमें और सभी कलर बहुत अच्छे लग रहे हैं और खिलते हैं पूरे एक साथ, तो टावर भी हमारा अच्छा लग रहा है। और इधर देखिए पेंजी, वैसे पेंजी हमारे यहाँ फर्स्ट टाइम अच्छे से ये चले हैं, अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं। स्टार्टिंग में एक दो साल तो हमारे से पेंसी लगता ही नहीं था, इस बार लग गए हैं तो खुशी हो रही है। चार पांच कलर है इसमें और अच्छे अच्छे कलर है और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से कर रही है, बहुत दिनों से अच्छे से चल रहे हैं तो बहुत सुंदर लगते हैं पेंसी के फ्लावर्स। देखिए सभी कलर बहुत अच्छे हैं, वाइट भी बहुत अच्छा लगता है, रेड वाला, येलो। तो इस तरह से पेंसी भी अच्छे से अभी फ्लावरिंग कर रहा है। छोटे छोटे पॉट में ही इसे लगाया है, बड़े पॉट की इसे ज़रूरत नहीं होती है। इस तरह से ये हमारा पेंसी का कलेक्शन है और फ्लावरिंग कर रहे हैं। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं। इधर देखिए पिटोनिया का कलेक्शन है और हट पे भी सभी प्लांट्स हमने पिटोनिया के ही लगाए हैं। बहुत सारे पिटोनिया इस बार ग्रो किए सीड से, बहुत सुंदर लगते हैं पिटोनिया के फ्लावर्स जब खिल जाते हैं। और इधर देखिए ये मैरीगोल्ड, मैरीगोल्ड भी बहुत अच्छी है वैरायटी होती है, बहुत ज़्यादा लंबी लंबी इसकी ब्रांचेस नहीं होती है, बहुत सीमित मात्रा में ही इसकी हाइट जाती है और फ्लावरिंग तो ज़बरदस्त करता है। और देखिए इसके फ्लावर की साइज़ बहुत बड़ी बड़ी है। तीन कलर है हमारे पास इसके। देखिए ऑरेंज कलर में आता है और ये जो आपके सामने येलो दिख रहे हैं अलग ही है। इस तरह से ये दूसरा, और ये देखिए ये डार्क ऑरेंज, ऐसे तीन कलर के हैं, थोड़ा एक लाइट ऑरेंज भी आता है, तो ऐसे तीन कलर में है। बहुत सुंदर होती है ये वैरायटी और ज़्यादा इनको इनकी ब्रांचेस नहीं बढ़ती है तो कोई स्टिक वगैरह भी नहीं लगानी पड़ती है। फ्लावर भी बहुत बड़े बड़े साइज़ में आते हैं। बहुत दिनों से ये फ्लावरिंग कर रहे हैं, दो से ढाई महीने हो गए अच्छे से ये फ्लावरिंग कर रहे हैं। गेंदे के फूल तो आप वैसे साल भर उगा सकते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं और पूजा के लिए भी इसका हम भगवान को भी चढ़ाते हैं, तो दोनों हमारा काम, हमारा garden भी अच्छा हो जाता है और भगवान को भी ये फ्लावर्स को चढ़ाते हैं तो अच्छा लगता है। घर में ही उगाए हुए फूल हम हाथों से उगाते हैं और भगवान को चढ़ाते हैं तो और भी अच्छा होता है। तो देखिए कितने सुंदर ये फ्लावर लग रहे हैं। लॉन्ग लास्टिंग ये फ्लावर रहते हैं, बहुत दिनों तक चलते हैं, garden की ब्यूटी भी बढ़ाते हैं। तो इस तरह से ये हमारा मैरीगोल्ड का गेंदे का कलेक्शन है।
तो चलिए नेक्स्ट दिखाते हैं आपको फ्लावर्स। देखिए कितनी बड़ी बड़ी साइज़ होती है इसकी और बहुत सुंदर लगता है ये फ्लावर। एक छोटा सा यहाँ ऐसा कॉर्नर तैयार किया है, आप बताएँ आपको ये कॉर्नर कैसे लगा है। तो हमें अच्छा लगा है, आप बताइए, आपकी राय भी बहुत ज़रूरी है। देखिए गुड़हल तो हमेशा साल भर हमारे यहाँ खिलते रहते हैं। और ये देखिए ये प्लांट को एक ही कलर का प्लांट है, लेकिन अपने आप दो कलर के फ्लावर निकले हैं, इसलिए आपको दिखाए हैं। डार्क पिंक है और ये देखिए अलग ही कलर है। इस तरह से दूर से देखें तो ऐसा व्यू आता है टेरेस garden का। पिटोनिया जहाँ वहाँ है, हर जगह पिटोनिया खिल रहा है, बहुत सारे कलर्स में है। और कुछ इधर भी मैरीगोल्ड रखे हैं, देखिए अभी ये जाने वाले हैं, बहुत दिनों से इसे उगाया है और अच्छे से फ्लावरिंग की है। यूफोरबिया मिली के भी प्लांट्स यहाँ अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं टेरेस पे। इसके भी बहुत सारे कलर्स है। तो यूफोरबिया मिली और मैरीगोल्ड गेंदे के प्लांट्स यहाँ भी है। इसकी ब्रांचेस बहुत लंबी लंबी होती है। इसे स्टिक का सहारा देना ही पड़ता है, तभी जाके ये खड़े रहते हैं। तो देखिए इस तरह से यहाँ का व्यू है और ये गजानिया, कुछ गजानिया के प्लांट्स हमारे एक साल पुराने हैं, जिन्हें हमने चार पांच प्लांट को बचाया था, अच्छे से चल रहे हैं। और कुछ न्यू प्लांट हमने तैयार किए थे सीड से, तो बहुत अच्छे से ये चल रहे हैं और फ्लावरिंग बहुत अच्छे से बहुत दिनों से कर रहे हैं। हेवी फ्लावरिंग वाला ये प्लांट होता है और इसके फ्लावर की ब्यूटी बहुत ही सुंदर होती है, अच्छे लगते हैं जब एक साथ खिलते हैं और शाम को बंद हो जाते हैं। बहुत सारा इतना कलेक्शन है हमारे पास, एक कलर के दो दो तीन तीन प्लांट है। और ये देखिए ये डहेलिया के प्लांट्स है। देखिए सीड से ग्रो किया था तब पता नहीं था कि इसकी कौन सी वेराइटी है, लेकिन जो भी फ्लावर खिल रहे हैं सिंगल पेटल ही लग रहे हैं, सिंगल पेटल डबल पेटल ऐसे हैं। तो अच्छे कलर है, तीन चार कलर है, पिंक है, रेड है, डार्क पिंक है, येलो है। फ्लावरिंग अच्छे कर रहे हैं तो अच्छा लग रहा है। ये इसकी स्टिक बहुत लंबी लंबी हो गई है। और नेक्स्ट फ्लावर दिखाने से पहले एक बार यहाँ का व्यू ज़रूर देख लिया और एक बार तो बहुत सुंदर लगता है यहाँ का कॉर्नर, सब कलर में blue colour, white colour, pink colour. और इधर डेंथस भी अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं, बहुत सारे कलर्स में है ये प्लांट्स हमारे पास, दस बारह कलर है। तो देखिए बहुत अच्छे अच्छे कलर आते हैं इनमें, कुछ की फ्लावरिंग हो गई है, कुछ फ्लावरिंग पे अभी आ रहे हैं, यानी जो सूखे हुए फ्लावर्स रहते हैं उन्हें हटा देना पड़ता है। तो कुछ कुछ प्लांट्स में कम फ्लावर दिख रहे हैं, नहीं तो कभी-कभी तो पूरे फ्लावर से भर जाता है प्लांट। तो इस तरह से हमारा ये डेंथस का कलेक्शन है, कलर्स है फ्लावर्स के।
और छोटे छोटे पॉट में ही इन्हें लगाया है, बहुत सारे कलर्स है। और इधर देखिए ये कार्नेशन के फ्लावर्स हैं, इसमें बहुत सारे कलर्स आते हैं। हमने ये सीड्स से उगाए थे, ऑनलाइन सीड्स मंगवाए थे, वाइट ही कलर निकले हैं। अभी बहुत सारे देखिए कलियाँ इस पे बनी है और इसके भी फ्लावर्स कम से कम आठ दिन तक तो रहते हैं। और गुलदावदी भी अभी अच्छे से फ्लावरिंग कर रही है, कुछ प्लांट पे फ्लावरिंग होके वो सूख गए हैं। और ये कटिंग से लगे हुए प्लांट्स हैं सभी। और हमारे पास चार मदर प्लांट्स हैं, चार या पाँच, उसमें से कटिंग ले लेके ये प्लांट्स हमने तैयार किए। इसकी कटिंग हमने लेट लगाई थी और उसके बाद रिपोर्ट भी हमने लेट किया था, इसलिए लेट फ्लावरिंग कर रहे हैं और अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं। जैसे कि कहा है, बहुत सारे प्लांट्स, आधे प्लांट्स ने बाय बाय कर दिया है, बहुत सारे कलर्स में थे और इसको, इसकी कटिंग बहुत ज़्यादा लगाई थी तो और लेट लगाई थी, तो इसके अभी भी अच्छे से ये फ्लावरिंग कर रहे हैं, अच्छे चल रहे हैं। वैसे अप्रैल मई तक ये फ्लावरिंग करते हैं, सूखे फ्लावर को हटा दिए जाए तो, लेकिन इतने क्वांटिटी में गुलदाउदी पे फ्लावर नहीं रहते हैं, कम रहते हैं, लेकिन आते हैं अगर सूखे फ्लावर्स हमेशा हटाते रहते तो। हमारे garden में तो ये खिलते ही रहते हैं अप्रैल मई महीने तक। देखिए कुछ उधर मदर प्लांट रखे हैं जो सूखे फ्लावर आपको दिख रहे होंगे, वो सूख गए हैं। एक कॉर्नर अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। देखिए इधर ये पॉइंसिटी अभी दो ढाई महीने तक अच्छे से चलता है, ब्राइट लाइट में रखे तो। तो एक ही कलर में ये गुलदाउदी के हमारे फ्लावर प्लांट्स थे। देखिए ये मदर प्लांट है, सभी सूख गए हैं। कोई बोलता है कि मदर प्लांट को फ्लावर नहीं आते, लेकिन हमारे मदर प्लांट को अभी ये छः सात साल हो गए एक ही पॉट में है, ऐसे पाँच छः पॉट है, तो अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं और बहुत जल्दी उस पर फ्लावरिंग आती है। और जो कटिंग से हम प्लांट्स तैयार करते हैं उसको लेट फ्लावरिंग होती है। तो आप भी अगर एक ही पॉट में रखना चाहते हो गुलदाउदी को, शेवंती को, तो आप रखिए, अच्छे से फ्लावरिंग होती है। बस उनका खाना पीना अच्छे से करते रहेंगे तो बहुत अच्छे से खिलता है। हर साल रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अभी तेज़ धूप हो रही है, सनलाइट बहुत ज़्यादा अभी हो रही है, तो कुछ दिन में ये भी चले जाएंगे। अभी तो पंद्रह बीस दिन तक अच्छे से रहेंगे। इस तरह से ये कॉर्नर हमने पूरा गुलदावदी का ही सजाया था। देखिए बहुत सुंदर लगते थे, लेकिन वही बात है कि वीडियो हम बना नहीं पाए।
तो चलिए नेक्स्ट फ्लावर को दिखाते हैं आपको। पॉइंसेटिया के पहले जो वाइट वाला दिखाया अलग पॉइंसेटिया है और ये पॉइंसेटिया की पत्तियाँ बड़ी बड़ी होती है, उसकी बहुत छोटी छोटी होती है। तो ये तीन कलर के थे हमारे पास, येलो कलर का था वो ख़राब हो गया है और अभी रेड और डार्क पिंक, लाइट पिंक ऐसा कलर है हमारे पास। तो अच्छे से ये भी अभी चल रहे हैं। दिसंबर में ही इसमें कलर आ जाते हैं इसके पत्तियों पे। अभी कुछ कुछ पत्तियां ग्रीन हो रही है, दो ढाई महीने हो गए हैं, इस पे भी कलर आ गया इसके पत्तियों पे। अच्छे से इनकी केयर की जाए तो सालों साल चलते हैं, लेकिन वही बात है, बहुत नाजुक ये प्लांट होते हैं, गर्मी बर्दाश्त नहीं करते हैं ये प्लांट। पाँच छः कलर में ये प्लांट आता है, तीन तो थे हमारे पास लेकिन एक ख़राब हो गया। चलिए ये वर्बीना देखिए, वर्बीना की कुछ हैंगिंग बास्केट्स हमने तैयार की थी, कुछ पॉट में भी लगाए थे, उसकी फ्लावरिंग ख़त्म हो गई है। कुछ ये लेट लगाए थे हैंगिंग बास्केट में तो अच्छे से अभी ये चल रहे हैं। इसे भी हमने सीड से ही ग्रो किए थे देखिए, और दो ढाई महीने तक अच्छे से इन्होंने फ्लावरिंग की। बहुत सारे कलर्स में ये फ्लावर्स थे और बहुत सारे कलर्स में आते भी हैं और अच्छे लगते हैं। गुच्छों में इसके फ्लावर्स आते हैं। फ्लावर्स तो छोटे-छोटे होते हैं लेकिन गुच्छों में जब ये खिलते हैं तो इनकी भी ब्यूटी देखने लायक होती है। ये भी एक कलर है, बहुत सुंदर लगता है। बहुत सुंदर सुंदर इसके कलर होते हैं वर्बीना के। हैंगिंग बास्केट में, पॉट में, दोनों इसमें इसे लगाया जा सकता है। तो इस तरह से भी अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं अभी वर्बीना। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.